अगर आपको स्पिंडल को लॉक करना है तो आप किस सरीके से लॉक कर सकते हैं मैं आपको यहाँ पर बता बढ़ा हूँ सबसे पहले आपको यह कमांड लगानी है M1 9 End of Lock Insert जैसे ही आपने यह लगाई कमांड और साइकल बटन को आउन किया तो आप अपने spindle को देखे, यह देखे यहाँ पर यह आपका spindle lock हो गया है अब यह spindle आप इसको move करेंगे तो यह move भी नहीं होगा अब यहाँ पर अगर आपको कुछ करना है, इसके अंदर कुछ चेंज करना है या फिर इसको jaws को खोलना है तो आप इस mode में जो है अब आपको जो है इसको फ्री करना है तो आप जो कमांड लायाएंगे M20, यहां पर देखिए M20 एंडव लॉक और इंसर्ट, यह कमांड जैसी आप लगाएंगे और उसके बाद आप साइकल बटन को अन करेंगे, तो जो है आपका स्पिंडल जो है यह फ्री हो जाएगा, इस यह आपका स्पिंडल जो है पुरी तरह से फ्री है, इस कमांड का यूज करके जो है आप स्पिंडल को लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं और रोटेट कर सकते हैं, तो यह जो है बेसिक था MDI का, अब हम नेक्स्ट जो कमांड है, वो मैं आपको बदाने वाला हूँ यहाँ पर देख सकते हैं, यह जो है position आप देख सकते हैं, पास देखा। यह देखिए आपकी जो मशीन है कहीं पर भी है, बड़ आपको पहले reference करना है, तो reference कैसे करेंगे इसके लिए आपको तबसे पहले तो यहाँ पर देखिए यह reference return button है, इसको जाप press करेंगे, यहाँ पर आपने प्रेस किया तो पहले आपको जो है एक्स या जेड ठीक है प्लस डिरेक्शन में आपको जो है बटन प्रेस करने है तो पहले आम एक्स में करके देखते हैं तो एक्स प्लस वाला जो डिरेक्शन वाला बटन है इसको जैसे ही प्रेस करेंगे तो हमारा जो टूल टर देखिए यह देखिए यह देखिए टूल आपका अपनी होम पोजीशन पर पहुंच गया और पैनल पर आप देख सकते हैं X की वेल्यू 0 और Z की वेल्यू 0 हो गई है इस कंडिशन में आप देख सकते हैं कि रेफरेंस इसको कैसे करना है अब आपको टूल टरेट इंडेक्स को चेंज करना है आपको चाहते हैं कि मैं आपना टूल नंबर 6 है भी चल रहा है इसको साथ नंबर टूल लाना चाहता हूँ तो जैसे ही मैं यहाँ पर देख सकते हैं यह बटन जो है tool turret index button जिसको प्रेस करेंगे तो आप जो है इसको change कर सकते हैं लेकिन इससे पहले आपको जो है jog mode select करना पड़ेगा तो देखिए यहाँ पर मैं जो है तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि 7 नमबर 8 नमबर या कोई दूसरा tool लाना चाहता हूँ तो मैं tool turret index को प्रेस करूँ आप देखिए मैं यहाँ पर प्रेस करने जा रहा हूँ इसको दिखाँ यह देखिए देखिए 7 नमबर tool activate हो गया है यह देखिए आजनुमबर टूल हमारा activate हो गया यह हमारा art number का टूल आये यह उसका है अब हम चाहते है कि एक नमबर का tool हो गया तो tool turret index से हम जो है tool turret को change कर सकता है अलग-अलग tools लगा हुए है यह tool turret index को हम जो है job mode में change कर सकते है इस तरीके से हम CNC machine के basic functions का use करके machine को operate कर सकते हैं तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी जो लोग नए हैं जिनको CNC machine के बारे में नहीं पता है उन लोगों को थोड़ा सा helpful रहेगा ये वीडियो अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं के लिए वीडियो में बाइ शोगैं लोग अणोगा इन पता हैं श्ट्र घ्ली का अवी का अवीडियोग लूगज है सुवर्सalities लोगँ викराँ इनलभ इनने मिलते हैं झाली इनल हम लिए करूग जाहिवी ऊपकोर्स आपक chicos I cover my eyes so I don't see you So I breathe in Then I breathe out Breathe in Stop and close my eyes And slowly breathe out So tired of the fighting The whispers and backbiting I'm invisible With no one around me Can't move the constantly